नमस्का अब टेंथ क्लास में हम बिलकुल नया टॉपिक आपके सामने पेश कर रहे हैं ट्रिग्नॉमेटरी Trigonometry यह actually Trigonometry होता क्या है Trigonometry इसके अंदर Trigonometry Actually यह दो Parts में अपने इसको डिवाइट कर सकते हैं यह Trigon यह आता है From Triangle And Matry means This is Measurement मतलब Trigonometry यह क्या होना चाहिए Measurement of Triangle Triangle का Measurement करना मतलब क्या इसके लिए सबसे पहले हमको देखना पड़ेगा कि Triangle होता क्या है To Triangle When three non-collinear points These are joined by line segments Non-collinear मतलब ऐसे points जो एक ही straight line पे ना हो उनको अगर हम line segments से join करेंगे तो जो figure obtained होता है That is called triangle अब triangle को measure करना तो पहले यह देखें कि Triangle के parts क्या होते हैं Triangle के अंदर 6 parts होते हैं तीन sides और तीन angles अब sides तो line segments हैं और line segments को हम measure कर सकते हैं Scale से, scale से उनकी length निकाल सकते हैं फिर next होता है angle अब another question arise What is an angle? तो angle के लिए angle positive and negative अब देखेंगे अंगल positive or negative actually angle होता क्या है angle के अंदर अगर यह एक ray है if this is a ray if it rotates in anti-clockwise direction अगर यह ऐसे यहां से rotate होई और इस position पे पहुँचे तो यह angle formed यह इसको बोलेंगे positive angle theta अब यह angle के लिए theta शब्द आपको मालम होना चाहिए Greek letter है तो यह theta is used for this angle अच्छा, negative angle क्या होगा? if this ray is rotating in clockwise direction then the angle formed will be minus theta अभी तक आपने angle positive angle तो पढ़े हुए है 30 degree, 40 degree, 50 degree लेकिन negative angle नहीं पढ़ा हुआ है लेकिन negative angle भी होता है और negative angle कब मिलेगा आपने को? जब की ray clockwise direction के अंदर rotate होती है तब हमारे पास में negative angle आता है even आप यहाँ भी trigonometric ratios पढ़ोगे और trigonometric ratios यह negative angle के लिए क्या होते हैं? यह आप 11th class में पढ़ोगे हम सब से पहले तो एंगल, positive angle मतलब anti-clockwise direction में और negative angle मतलब clockwise direction के अंदर trigonometric के अंदर हम angle अगर हम यह angle निकाल सकें तो हम बहुत सारी चीजें उसमें से कर सकते हैं अभी trigonometric का use करके आप जैसे देखिए मानिए एक पहाड है पहाड बहुत उचा रहता है और उसकी height निकालनी है अब पहाड की height निकालनी हो तो हम पहाड की चोटी पे जाके तो अगर हम ना पेंगे तो वो तो जो है इस तरह का slope के अंदर length आएगी height निकालने के लिए क्या आम को उसमें गड़ा करना पड़ाएगा चोटी में जाके कि बिलकुल जो है इसा गड़ा करें और उसके बाद में उसकी height निकालें लेकिन trigonometry का use करके हम विनावज में गड़ा खोदे हुए और हम किसी भी चीज की height निकाल सकते हैं distance निकाल सकते हैं तो ये सब चीजें हम पढ़ेंगे ये trigonometry में अब देखिए height अगर निकालनी है तो हमको अपना सिर यूँ पर करना पड़ेगा पहाड की चोटी को देखना पड़ेगा या फिर अगर हम मानलो 20 मंजल उपर इमारत में हैं और किसी उसका अगर हमको मानलो हमारी building की अगर height निकालनी है जिसमें हम हैं या हमको कार के दो कार दी हुई है और उसके बीच का distance निकालना है तो हमको ऐसे नीचे देखना पड़ेगा तो जब हम उपर की तरफ देखते हैं तो horizontal के साथ में जो angle बनता है उसको बोलते हैं हम angle of elevation तो angle of elevation क्या होगा जब हम नीचे से उपर की और देखेंगे अगर यह building है तो जब नीचे से उपर की तरफ देखेंगे तो this angle is called angle of elevation और अगर हम height पे हैं अगर हम यहाँ पे height पे हैं ठीक है अब यहाँ से इस building से अगर हमने कोई car को देखा या कोई भी object को यहाँ से देखा तो यह horizontal के साथ में जो distance जो angle बनेगा this angle is called angle of depression और यह जो line है जो यहाँ से इस point को join करती है इसको बोलते हैं line of sight so this is called line of sight okay तो this is line of sight this is angle of elevation angle of depression all right अब हम इसमें आएंड जब हमने यह रे को इस रे को रोटेट किया यह एंगल पॉजिटिव एंगल है सपोज दिस एंगल इस थीटा ठीक है तो दिस इस इनिशिल पॉजिशन और दिस इस फाइनल पॉजिशन ओफ रे पॉजिशन के अंदर हम कहीं पे भी कोई सा भी पॉजिशन अगर यह पॉजिशन ले लें पी और इस पॉजिशन से अगर हम यह परपेंडिकुलर ड्रा करें इनिशिल पॉजिशन पे सपोज दिस इस पी एम और यह अगर पॉजिशन ओ है तो देखिए हमारे पास में एक ट्राइंगल बन गया अब यह ट्राइंगल इसके अंदर तीन साइड्स है तीन साइड्स में से कोई सी भी दो साइड्स को लेके हम टोटल कितने रैश्योज बना सकते हैं हम टोटल छे रैश्योज बना सकते हैं इससे पहला रैश्यो हो सकता है अब देखिए इसके अंगल के सामने वाली जो साइड है और यह हमने परपेंडिकुलर ड्रा किया तो this is called perpendicular अगर इसको हम short में P से denote करें capital P से और O.M. ये है base जो width angle होती है side इसको बोलते हैं base और जो सबसे बड़ी side होती है right triangle की इसको बोलते हैं hypotenuse इसको अगर हम H से denote करें अगर इसको H से denote करें तो देखिए यहां पे हमारे को total कौन कौन से ratios मिल सकते हैं देखिए सबसे पहले अगर हम P upon H लें एक ratio बना B upon H लें दूसरा ratio बना P upon B लें तो यह तीसरा ratio बना अब इन ratios को पलड़ दो पलड़ दो मतलब अपने P upon B की जगे अगर B upon P ले लें तो यह चौथा ratio बन गया फिर अपने B upon H लिया उसकी जगे H upon B लें पांचवा ratio बनी गया ऐसे ही P upon H लिया था उसकी जगे P upon H की जगे H upon P ले लें तो यह छटा ratio बन गया ठीक है यह छे ratios को अलग-अलग नाम दिये हुए है and these are trigonometric ratios जहां से trigonometric की शुरुबात होती है तो हम सबसे पहले यह देखें पहला trigonometric ratios P upon H इसको बोलते हैं sine और यह angle theta है to sine theta is equal to होगा P upon H मतलब perpendicular upon hypotenuse perpendicular मतलब opposite side और upon hypotenuse means longest side तो opposite side upon longest side this is sine theta लेकिन इसको short में हम पूरा sine नहीं लिखते है इसको लिखते है S I N sine theta ठीक है दूसरा ratio होता है cosine theta cosine theta यह होगा B upon H base upon hypotenuse इसको हम adjacent side upon hypotenuse भी बोल सकते हैं this is equal to इसको इसको भी हम short में cosine पूरा लिखने की जगे short में लिखते हैं cos theta ठीक है तीसरा trigonometric ratio हमने यहाँ पे देखा था P upon B इसको बोलते हैं tangent theta tangent theta यह होगा P upon B perpendicular upon base और इसको भी short में हम लिखते हैं 10 theta 10 theta चौथा रेशो अब हम सब को पलटना चालू करते हैं तो P upon B की जगे इसको अगर हम पलट दें तो B upon P हो जाएगा और यह trigonometric ratio कहलाएगा cotangent cotangent theta and this is B upon P और इसको short में हम लिखते हैं cot theta पूरा cotangent लिखने की जगे हम लिखते हैं cot theta ठीक है फिर पांच भाहाँ अब हम इसकी जगे इसको पलट दें तो यह B upon H की जगे हो जाएगा H upon B और इसको बोलते हैं secant theta secant theta यह होगा H upon B H upon B और इसको short में हम लिखते हैं sec theta sec theta ठीक है फिर छटा यह इसका reverse कर दो तो यह P upon H है now this will become H upon P और H upon P इसको बोलेंगे cosecant theta cosecant theta तो cosecant theta क्या होगा this will be H upon P H upon P ठीक हैं और इसको short में लिखेंगे cosec theta cosec theta ठीक है तो यह 6 trigonometric ratios हमारे पास में आए और हमने यह देखा यह cosecant यह sine का उल्टा है reverse किया हुआ है तो यह cosec theta actually क्या होगा 1 upon sine theta ऐसे ही sec theta यह किसका reverse है यह cos theta का उल्टा है तो this can be written as 1 upon cos theta then cot theta इसमें P upon B को उल्टा किया था so this is 1 upon 10 theta अच्छा ऐसे ही हम यह देखें तो 10 theta यह 1 upon cot theta है cot theta का उल्टा है means this can also be written as as 1 upon cot theta this can be written as 1 upon sec theta and this can be written as 1 upon cos theta इनको भी इसका पलट के और उल्टा लिख सकते हैं means this is 1 upon cot theta this is 1 upon sec theta and this is 1 upon cos theta cos theta cos theta तो यह 6 trigonometric ratios होते हैं और यह actually trigonometry की शुरुवात है और अगर हमको 2 sides मालूम हो देखिए आप सब ने च्छटी क्लास से पढ़ते चले आ रहे हैं एक theorem बहुत famous theorem है और वो theorem है Pythagoras theorem आप सभी को मालूम है यह right angle के उपर based है और Pythagoras theorem क्या बोलती है Pythagoras theorem के हिसाब से अगर यह right triangle है तो इस में H square is equal to P square plus B square B square ठीक है तो hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square यह होता है इसका मतलब अगर हमाँ पसमें कोई सी भी दो साइड्स दी हुई हो right triangle में तो हम तीसरी साइड निकाल सकते हैं और अगर हमने तीसरी साइड निकाल ली तो हम इन में से कोई साभी trigonometric ratio निकाल सकते हैं we can find it तो questions जो आपके इसमें generate होंगे सबसे पहले कि कोई सी भी दो साइड्स दी हुई हो और हमको तीसरी साइड निकाल ली हो तो अब हम कुछ questions देखेंगे जो इसके उपर based आते हैं तो उनको हम करके देखें तो trigonometric ratios हमने देख लिए अब देखिए ये question इस तरह के इन triangle ABC right angled at B तो triangle जो है वो right angled triangle है तो let us draw this triangle अगर हम triangle बनाएं ये triangle ये right triangle है इस right angled triangle में ये angle B ये दिया हुआ है और हम को ये A, B और C ये दिया हुआ है है नहीं यहाँ पे A, B 24 cm दिया है A, B 24 cm दिया है और B, C ये B, C ये 7 cm दिया हुआ है वी हाँ टो डिटर्माइन अब देखिए हमको sine qua से निकालना है सबसे पहले first part के अंदे तो जैसे कि मैंने आपको बताया अगर हम आरे पास दो sides हैं तो हम तीसरी side निकाल सकते हैं Pythagoras theorem से So, first of all we will write by Pythagoras theorem Pythagoras theorem यहाँ पे A, C square मैंतला पे H, A, C square is equal to A, B square plus B, C square B, C square means H square is equal to this is B square plus P square है नहाँ So, H square will be equal to B B कितना दिया हुआ है 24 का square right plus B, C square मितलब 7 का square So, this will be equal to Now 24 it's square तो आप 24 को 24 से multiply करके देख सकते हैं 4 into 4 16 1 बचा तो 4 into 2 this is 8 8 and 1 9 then 2 into 4 this is 8 and 2 into 2 this is 4 So, this will be 6 then here 7 and one batch of 5 5 76 this is 5 76 and plus 7 square is 49 So, this will be equal to 9 plus 6 this is 15 1 7 plus 4 11 11 plus 1 means 12 and then 6 So, H square means hypotenuse square is equal to 625 और 625 को हम लिख सकते हैं 25 का square So, H square is equal to 25 का square So, H will be equal to 25 25 25 right इसका मतलब ये AC हो गया 25 जहां हमको तीनों साइड्स आ गई अब तीनों साइड्स आ गई तो देखिए सब से पहले साइन A हम यहां पी देखेंगे अंगल A ये वाला इस अंगल के लिए सामने वाली साइड पर्पेंडिकुलर होगी है ना तो वी विल राइट पॉर एंगल A पर्पेंडिकुलर इस P इस इक्वाल टूपर्पेंडिकुलर होगा इसके सामने वाली साइड 7 है ना और बेस हो जाएगी ये AB मतलब 24 or hypotenuse H is equal to 25 this is for angle A therefore sin A therefore sin A will be equal to sin A होता है perpendicular upon hypotenuse so this perpendicular is 7 upon hypotenuse is 25, then cos A, cos A, this will be equal to base upon hypotenuse, means this will be, यहाँ पे base है 24, और upon 25, तो यह दोनों निकल गए, अब हम देखें, यहाँ पे second part के लिए, second part के लिए, now see, sin C और cos C, मितलब हमको angle C के लिए निकलना है अब, तो for angle C, angle C, perpendicular क्या होगा, perpendicular इसके सामने वाली side होगी, तो यह C, यह C, इसके सामने वाली side, मतलब 24, perpendicular is 24, base हो जाएगा, adjacent side, मतलब इसके साथ वाली side, 7 cm, 7, and hypotenuse is 25, यह सब चीजे हैं, अब हम निकालें, sin C, so sin C, will be perpendicular upon hypotenuse, यह आपको याद होना चाहिए, perpendicular यहाँ पे है 24, and hypotenuse is 25, दूसरा, cos C, to cos of C, will be equal to, यह होगा, base upon hypotenuse, means, here, base is, base है, यहाँ पे 7, और hypotenuse है, 25, so, 7 upon 25, this is cos C, तो इस तरह से, अगर कोई सी भी 2 sides दी वही हो, तो पाइथगर उस्तियोर, हम से हम, तीसरी side निकालेंगे, और तीसरी side निकालने के बाद में, हम, कोई साभी trigonometric, यहाँ तो सिफ sign और cos पूछा हुआ है, हम 10 भी निकाल सकते हैं, क्योंकि P upon भी होगा, कॉट निकाल सकते हैं, सेक निकाल सकते हैं, कोई साभी trigonometric ratio हम निकाल सकते हैं, तो यह है trigonometric ratios की शुरुआद, और दो sides दी हो, तो हम कोई सी भी तीसरी side निकाल के, कोई साभी trigonometric ratio निकाल सकते हैं, So, next time we will see some more examples based on this. Thank you.